आप सभी साथियों को नमस्कार। यह डिक्टेशन careerfirst चैनल द्वारा आपको दिया जा रहा है। अच्छा मैटर है, लिखने के लिए तैयार रहें। रेडी, स्टार्ट। महोदय, कांग्रेसी एकाधिकार समाप्त हुआ और उन्नीस सौ सड़सठ में कई संविद सरकारें बनी। आपातकाल से त्रस्त जनता ने उन्नीस सौ सतहत्तर में इंदिरा गांधी को अपदस्थ कर दिया, किंतु जब पाया कि जनता पार्टी में वैचारिक एकता का अभाव है तो उसके टूटने पर फिर श्रीमती गांधी को पदारूढ़ कर दिया। सन दो हज़ार चार में तो सारी भविष्यवाणियों एवं चुनाव सर्वेक्षणों को नकारते हुए जनता ने अटल बिहारी वाजपेयी के नेतृत्व वाले राजग को सत्ता से बाहर कर दिया और कांग्रेस के नेतृत्व वाले यूपीए को सरकार बनाने का अवसर प्रदान किया। फूलन देवी जैसी निरक्षर महिला एवं गरीबी में पढ़े पले बढ़े दलित और पिछड़े वर्ग के लोगों के संसद और विधानमंडलों के सदस्यों के रूप में चुने जाने से यह स्पष्ट है कि जनता राजनीतिक स्वतंत्रता के अर्थ को काफ़ी हद तक समझ चुकी है। लेकिन यहाँ यह भी उल्लेखनीय है कि अब हर वर्ग के प्रतिनिधित्व के नाम पर सांसद ऐसे हैं जिनके विरुद्ध आपराधिक मामले चल रहे हैं। इसी प्रकार सरकार की आलोचना करने के अधिकार का भी दुरुपयोग हो रहा है। सरकार की नीति अच्छी हो या खराब, प्रतिपक्षी का मूल मंत्र विरोध के लिए विरोध करना है। संसद की कार्यवाही न चलने देने को एक प्रथा का रूप दिया जा रहा है, जिससे अनेक महत्वपूर्ण विधेयक बिना बहस के ही पारित हो जाते हैं। संसद सदस्य बिना काम के दैनिक भत्ता ले लेते हैं। राजनीतिक संस्कृति को विकसित होने नहीं दिया जा रहा है। मर्यादा और परंपरा की धज्जियां उड़ाई जाती हैं।
लोकतांत्रिक व्यवस्था ने शोषण और सामाजिक असमानता के विरुद्ध लड़ना सिखाया। स्वतंत्रता प्राप्ति के समय देश में जमींदारी और सामंती प्रथा विद्यमान थी। जमींदारी उन्मूलन के बाद भी बेगार और ग्रामीण मजदूरों का शोषण जारी था। राजनीतिक दलों ने जनता में जागरूकता पैदा की और निर्धन और कमजोर वर्ग को भी अपने हक के लिए लड़ना सिखाया। अल्प विकसित समाज में व्याप्त आरोपित मूल्य के कारण राजा साहब, बाबू साहब, साहूकार जी, पुरोहित महाराज आदि को जो सम्मान मिल रहा था उसमें कमी आई। उनका स्थान जनता के चुने हुए प्रतिनिधियों ने ले लिया। अस्पृश्यता को समाप्त किए जाने और इसे अपराध घोषित करने से दलितों को भी आत्मसम्मान का बोध हुआ। इसके लिए लेकिन इसके साथ ही नए शोषक वर्ग का उदय हुआ है। राजनीतिक पहुंच वाले कोई भी अपराध करके साफ बच निकल रहे हैं और प्रशासन को डरा धमकाकर तथा जनता में भय उत्पन्न करके चुनाव जीते जा रहे हैं। लोकतंत्र में सरकार का निर्माण और पतन लोकमत पर ही निर्भर करता है। सन 1985 में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की स्थापना के समय से भारत में लोकमत का बनना शुरू हो गया था। समाप्त। धन्यवाद।